आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया है कि एक वेक्टर है जिसकी मैग्नीट्यूड हमारे पास कितनी दे रखी है, थर्टीन, ठीक है, जो 65.37 डिग्री एंगल बनाता है x-axis के साथ। इसका कंपोनेंट पूछा गया है अलोंग द y-axis. तो देखिए, इसको समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पहले इस x-axis और y-axis को ड्रॉ करते हैं। सपोज करो ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस एक्स को शो कर रहा है और ये y-axis को शो कर रहा है, ठीक है। और ये जो वेक्टर है वो x-axis के साथ कितना एंगल बना रहा है, ये एंगल बना रहा है 65.37 डिग्री, ठीक है। तो इस तरीके से वेक्टर है हमारे पास कोई, दैट इज वेक्टर ए मान लेते हैं इसको हम लोग, ठीक है। तो वेक्टर ए की जो मैग्नीट्यूड दे रखी है वो थर्टीन दे रखी है, ठीक है। तो इसका हमारे पास दो कंपोनेंट्स बोला गया है कि एक एक्स कंपोनेंट होगा इसका, सपोज इसका angle 65.37 degree equals to theta ले लेते हैं, जो ये x-axis के साथ फॉर्म कर रहा है। तो इसका जो ये वाली कंपोनेंट होगी एक्स के डायरेक्शन में कंपोनेंट, वो ये हो जाएगा, और वाई के डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो कौन सा हो जाएगा, ये वाली कंपोनेंट हो जाएगी, ठीक है। ये वाली कंपोनेंट हो जाएगी इसकी ए वाई, और ये क्या हो जाएगा इसका ए एक्स हो जाएगा, ठीक है। जो ये इसके बराबर यहाँ पे इसके बराबर भी हो सकता है, ये वाली कंपोनेंट के बराबर, ठीक है, ए वाई। तो यहाँ से देखिए हमारे पास ए वाई की वैल्यू चाहिए, ठीक है, और ये एंगल अगर थीटा है तो यहाँ से हम क्या लिखेंगे, sine theta equals to A Y upon A लिख सकते हैं, ठीक है। तो ए वाई इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारे पास, देखो तो यहाँ पे अगर इसका मैग्नीट्यूड लिखना होगा हमें, ठीक है, तो ए वाई इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, vector A into sine sixty seven point three seven degree, ठीक है, ये लिखना पड़ जाएगा हमें। तो यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू कितनी है, thirteen into sine sixty seven point sixty five है, sorry this is sixty five, sixty five point three seven degree की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, zero point nine zero nine zero one, ठीक है, ये होता है। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ये जो ए वाई की वैल्यू आती है वो अप्रॉक्स इसके बराबर आती है एटीन पॉइंट एट टू के बराबर आती है, और ये हमारा आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। तो I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ, आ गई होगी और ये चीज़ें क्लियर हो गई होगी। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।